नमस्कार, एवन उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है। मैं हूं सौरभ शर्मा। आइए नजर डालते हैं इस वक्त की सुर्खियों पर। योगी कैबिनेट बैठक में बड़ा फैसला, गाजियाबाद, आगरा और प्रयागराज में लागू होगी कमिश्नरेट प्रणाली। वहीं कुल कुल 16 प्रस्तावों पर लगी मुहर। cm yogi adityanath की अलीगढ़ को सौगात, प्रबुद्ध जन सम्मेलन में की शिरकत, अट्ठासी विकास परियोजनाओं का किया लोकार्पण शिलान्यास। फिरोजाबाद को भी दी करोड़ों की सौगात। बहराइच के रामगांव के तारापुर खुर्द में रंजिश को लेकर लाठीभाटा जंग, दो पक्षों में जमकर हुआ पथराव, एक की मौत, कई घायल, पुलिस ने किया जाब्ता तैनात। कुशीनगर में बिजली विभाग की लापरवाही आई सामने, सिरसिया सिवान की में करंट से गन्ने की फसल में लगी भीषण आग, करंट की चपेट में आने से दो किसानों की मौत। लखनऊ में केजीएमयू की सस्ती दवाएं बेचने वाले गिरोह का भांडाफोड़, तीन संविदा कर्मी और दवा माफियाओं का किया गिरफ्तार। वहीं भारी मात्रा में सरकारी दवाइयां हुई बरामद। और अब खबरें विस्तार से। योगी सरकार की कैबिनेट बैठक में उत्तर प्रदेश के तीन और जिलों में कमिश्नरेट के गठन का रास्ता साफ हो गया है। गाजियाबाद, आगरा और प्रयागराज को कमिश्नरेट बनाए जाने के प्रस्ताव पर योगी कैबिनेट की मुहर लग गई है। तीनों कमिश्नरेट में कमिश्नर की तैनाती होगी। वहीं आगरा, गाजियाबाद और प्रयागराज जिले में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू की जाएगी। कैबिनेट में कुल 16 प्रस्ताव मंजूर किए गए हैं, जिनमें परिवहन विभाग के तीन प्रस्ताव मंजूर किए गए हैं। परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने कहा कि तेईस बड़े शहरों के के बस स्टैंड पीपीपी मॉडल पर बनाए जाएंगे। लखनऊ, आगरा, प्रयागराज के दो दो बस स्टैंड शामिल हैं। उन्हें हवाई अड्डे की तर्ज पर विकसित किया जाएगा। यात्रियों के ठहरने के लिए होटल की व्यवस्था होगी। भविष्य में सभी पिचहत्तर जिलों में इसे लागू किया जाएगा। इसके अलावा स्क्रैप पॉलिसी का भी कैबिनेट में को मंजूरी मिल गई है।
वहीं आपको बता दें, कॉमर्शियल वाहन को स्क्रैप करार कराकर नए वाहन खरीदने पर पंजीकरण टैक्स में 15 प्रतिशत छूट मिलेगी। वाराणसी से हल्दिया तक जल परिवहन के लिए 15 जेटी बनाई गई जाएगी। वहीं इधर ऊर्जा मंत्री अरविंद कुमार ने बताया कि अमेठी, औरैया, कुशीनगर, बिजनौर, सुल्तानपुर सहित 14 जिला अस्पताल का स्टाफ और संपत्ति मेडिकल कॉलेज को हस्तांतरित होगी। वहीं लखनऊ में राम मनोहर लोहिया अस्पताल में टॉप फ्लोर पर नया ब्लॉक बनेगा।
बनारस के एक हैं, गोरखपुर के हैं, कानपुर के हैं, तो 23 बड़े शहरों के जो हमारे बस अड्डे हैं उसको हवाई अड्डा के तर्ज पर बनाने की स्वीकृति आज जो है कैबिनेट ने स्वीकृत किया है और उसमें हर तरह की सुविधाएं होंगी। उसमें जो हमारे यात्री आएंगे उनको ठहरने की व्यवस्था भी रहेगी, होटल भी रहेगा, अच्छे रेस्टोरेंट भी रहेगा। वहां पर उनको सामान की खरीदारी के लिए वहां पर मॉल भी होगा।
मुख्यमंत्री योगी adityanath अलीगढ़ दौरे पर रहे, जहां सीएम ने प्रबुद्धजन सम्मेलन में शिरकत की। इस दौरान सीएम ने छियासी करोड़ पचपन लाख रुपए की लागत की अट्ठासी विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। वहीं कार्यक्रम को संबोधित करते हुए योगी ने कहा कि प्रदेश के विकास कार्यों में धन की कमी नहीं आने दी जाएगी। सरकार विकास को लेकर गंभीर है। कानपुर में सपा विधायक इरफान सोलंकी की अग्रिम जमानत पर सुनवाई जिला जज की अदालत में हुई, जिसमें अभियोजन पक्ष ने बताया कि विवेचक केस डेयरी डायरी के साथ सपा विधायक इरफान सोलंकी की गिरफ्तारी के संबंध में बाहर गए हैं। ऐसे में केस डायरी नहीं पेश की जा सकती है, जिसके बाद जिला जज संदीप जैन ने अगली सुनवाई के लिए एक दिसंबर की तारीख निर्धारित की। आपको बता दें कि नाजिर फातिमा की तहरीर पर 7 नवंबर को पुलिस ने इरफान सोलंकी और उनके भाई रिजवान सोलंकी समेत अन्य अज्ञात पर भी घर में आग लगाने, रंगदारी समेत कई गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया था।
खबर यूपी के जालौन से है, जहां कोच कोतवाली क्षेत्र के मुंसिफ कोर्ट के बाहर अधिवक्ता पर जानलेवा हमले का मामला सामने आया है। हमलावरों ने अधिवक्ता आसित कुशवाहा पर हमला कर गंभीर घायल कर दिया, जिसे गंभीर हालत में जीएससी में भर्ती करवाया गया। हमले के विरोध में आक्रोशित अधिवक्ताओं ने कोच उरई रोड पर जाम लगा दिया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने समझाइश कर जाम खुलवाया।
मुकदमा चल रहा है, उसी को लेकर ये लोग आए, धमकी देने लगे हमें और हमारे पिताजी को। मैं कोर्ट में था, कोर्ट से जब आया तो इन लोगों ने सीधे हम पे हमला कर दिया।
कौन लोग थे ये लोग?
ये थे शशिकांत पटेल और रजनीकांत पटेल, पुत्र महेश पटेल और आठ दस लोग थे। स्कॉर्पियो गाड़ी लिए हुए थे। स्कॉर्पियो गाड़ी में भर कर आए और लाठी डंडों से हम लोगों पे हमला कर दिया। घर में घुस गए हमारे तो सब लोगों के साथ मारपीट की हमारी।
और ये प्लाट जो बेचा गया था लाला राम कुशवाहा द्वारा बेचा गया था। लाला राम कुशवाहा द्वारा ये बताया गया कि मैंने जो प्लाट जो जमीन बेची थी वो 25 गज बेची थी और आज जो इनके द्वारा जो उस पर निर्माण कराने के लिए आ रहे थे, सामान लेके आए थे, वो जो है ज़्यादा बना रहे हैं, जिसके लिए जो है मेरे द्वारा रोका गया और उसी पर इनके इन लोगों के द्वारा जो है हमारे साथ जो है मारपीट की गई।
लखनऊ के केजीएमयू की सस्ती दवाएं बाजार में बेचने वाले गिरोह का भांडाफोड़ किया गया है और तीन को गिरफ्तार किया गया है। वहीं इनके पास से भारी मात्रा में सरकारी दवाइयां बरामद हुई है। आपको बता दें कि ये पूरा खेल केजीएमयू के संविदा कर्मियों और दवा माफिया द्वारा खेला जा रहा था। फिलहाल करीब दस अन्य आरोपियों की तलाश भी जारी है। खबर यूपी के मेरठ से है, जहां दिल्ली देहरादून बाईपास स्थित बिग बाइट रेस्टोरेंट एवं होटल में आयोजित पार्टी में दिल्ली की शराब परोसे जाने का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि पुलिस के मुताबिक देर रात मुखबिर से सूचना मिली कि होटल में शराब पार्टी चल रही है, जिसका आबकारी विभाग से होटल मैनेजर ने एक दिन का लाइसेंस भी ले रखा था, लेकिन यूपी की जगह दिल्ली की शराब मेहमानों को परोसी जा रही थी। ऐसे में परतापुर थाना प्रभारी रामफल सिंह और आबकारी इंस्पेक्टर राजेश आर्य ने होटल में छापा मारा और दिल्ली मार्का शराब की आठ बोतलें बरामद की। साथ ही होटल मैनेजर आलोक शर्मा और आयोजक दिल्ली निवासी श्रवण कुमार को हिरासत में लेकर पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है।
निरीक्षक सेक्टर एक मेरठ के पद पर तैनात हूँ। आज हम लोग नियमित प्रवर्तन कार्य के दौरान बिग बाइट देवरथ होटल में ओकेजनल बार जो लिया गया था, उसमें मदिरा के स्टॉक के सत्यापन के लिए पहुँचे तो वहाँ पे बार काउंटर पे पाया गया कि दूसरे राज्य की मदिरा जो दिल्ली में बिक्री हेतु परमिट है, उसको ओकेजनल बार के आड़ में वहाँ पे उपभोग करवाया जा रहा था।
कुशीनगर पुलिस ने 13 नवंबर को सिसवा अहिरोलीदान मार्ग पर एक युवक की गोली मारकर हत्या करने के मामले का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने मामले का खुलासा करते हुए दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पुलिस के अनुसार मुख्य आरोपी रवि उर्फ रविरंजन मृतक बीसागर का भांजा है और मामी के प्यार में अड़चन बन रहे मामा की साजिशवश हत्या की। पुलिस ने हत्यारों पर पच्चीस हजार का इनाम भी घोषित किया था। बीती रात पुलिस ने मुख्य आरोपी बिहार में गोपालगंज के फुलुगनी निवासी रवि उर्फ रविरंजन और साथी रोहित को मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार कर लिया। साथ ही मृतक की पत्नी को भी हत्या में शामिल होने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने आरोपियों के पास से एक देशी तमंचा और एक बाइक भी जब्त की है।
के अंतर्गत एक व्यक्ति की गोली मारकर हत्या की गई थी। आज इसका सफल अनावरण किया गया है। इसमें कुल तीन व्यक्तियों की गिरफ्तारी हुई है, जिसमें से जो मुख्य शूटर रोहित था वो कल पुलिस मुठभेड़ में घायल हुआ था। उसके पास से घटना में प्रयुक्त तमंचा और जो बाइक थी वो बरामद की गई है। इसके अलावा दो अभियुक्त और हैं, जिसमें एक व्यक्ति रवि रंजन है और दूसरा मृतक की जो पत्नी है वो है। इस पूरे घटनाक्रम के पृष्ठभूमि में अवैध प्रेम संबंध था। ये मृतक की पत्नी का अपने भांजे के साथ अवैध प्रेम संबंध था और इसी के क्रम में वो इसको रास्ते से हटाना चाहते थे और इसी के क्रम में उन्होंने रवि रंजन और रोहित ने मिलकर ये पूरी साजिश को अंजाम दिया है।
खबर उत्तर प्रदेश के बहराइच से है, जहाँ रामगांव क्षेत्र के तारापुर खुर्द मेटू कहा चौराहे पर पुरानी रंजिश को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गई। वहीं इस दौरान दोनों पक्षों में जमकर पथराव हुआ। वहीं कई लोग घायल हो गए, जिनमें से एक व्यक्ति की मौत हो गई। इधर घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस ने गाँव में अतिरिक्त जाब्ता तैनात किया। खबर यूपी के कुशीनगर से है, जहाँ सिरसिया सिवान गाँव में बिजली विभाग की लाइन से गन्ने की फसल में आग लग गई। ऐसे में किसानों की गन्ने की फसल जलकर नष्ट हो गई। साथ ही आगजनी में करंट की चपेट में आने से दो किसानों की भी मौत हो गई। सूचना पर पहुँची पुलिस ने पूरे मामले की जाँच शुरू कर दी है।
बिहार से दिल्ली जा रही कार में अचानक बस्ती में आग लग गई। वहीं कार में छह लोगों ने कार से कूदकर अपनी जान बचाई। देखते ही देखते पूरी कार आग में तब्दील हो गई और आग के चलते सड़क पर वाहनों की लंबी कतार लग गई। सूचना पाकर मौके पर पहुँचे थाना अध्यक्ष दुर्गेश कुमार पांडे ने फायर ब्रिगेड को सूचना दी और बचाव कार्य में जुट गए। वहीं काफी मशक्कत के बाद फायर ब्रिगेड और आसपास के लोगों की मदद से आग पर काबू पाया गया। संभल में भाजपा नेता की मौजूदगी में दबंगों की ओर से एक बुजुर्ग की पिटाई करने का मामला सामने आया है। घटना के दौरान मौके पर मौजूद एक व्यक्ति ने घटना का वीडियो बनाते हुए इसे वायरल कर दिया, जो अब इलाके में जमकर वायरल हो रहा है। घटना जनवाई थाना क्षेत्र के घोंसली गाँव की है, जहाँ अनिरुद्ध निवासी बुजुर्ग सुरेश की गाँव के ही ठाकुर सिंह ने खेत के बीच से निकलने को लेकर विवाद हो गया था, जिसके बाद भाजपा नेता राजपाल यादव की अध्यक्षता में हुई पंचायत में ठाकुर सिंह ने अपने आदमियों के साथ बुजुर्ग सुरेश की जमकर पिटाई की। घटना को लेकर पीड़ित सुरेश ने मामला दर्ज कराया, जिसके बाद पुलिस जाँच में जुट गई है। कुशीनगर में ग्रामीणों ने पोषाहार नहीं मिलने की शिकायत को लेकर बाल विकास परियोजना कार्यालय पर प्रदर्शन किया। सैकड़ों ग्रामीणों ने राज्य सरकार की तरफ से दिया जाने वाला पोषाहार नहीं मिलने पर का आरोप लगाया। साथ ही कहा कि इसे लेकर वे कई बार अधिकारियों को शिकायत कर चुके हैं, लेकिन हालात जस के तस बने हुए हैं। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले खड्डा विकास खंड के बाल विकास परियोजना कार्यालय की सीडीपीओ मंजू श्रीवास्तव का घूस लेते हुए वीडियो भी वायरल हुआ था, लेकिन हालात नहीं सुधरने और पोषाहार नहीं मिलने के चलते शुक्रवार को ग्रामीणों ने कार्यालय पर प्रदर्शन किया।
और जो सतुआ मिलता था पहले पैकेज मिलता था सतुआ का तो पैकेज भी नहीं मिलता है। चना मिलता था जो भी तेल वोल हेन तेन बच्चों के लिए आहार मिलता है एक भी चीज़ नहीं मिलता सब ब्लैकमेल करते हैं सब। परेशान हम लोग।
हमारे यहाँ कटाई भरपुरवा में तेरह केंद्र संचालित होता है, जो कागज मात्र में होता है। सही मायने में दो ही केंद्र संचालित होता है, दो ही आंगनबाड़ी अपने के सेंटर पर जाती हैं और सेंटर चलाती हैं। बाकी जो ग्यारह केंद्र है ना ही संचालित होता है और ना ही आंगनबाड़ी कार्यकर्ती अपने क्षेत्र में भ्रमण करती हैं।
जालौन में अधिकारी भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने लगे हैं। आपको बता दें कि करोड़ों रुपए का भ्रष्टाचार होने की आशंका जताई जा रही है। यह भ्रष्टाचार जिला भूमि एवं जल संरक्षण विभाग में हुआ है, जहां भूमि एवं जल संरक्षण के अधिकारियों ने जनपद के वरिष्ठ आला अधिकारियों को गुमराह करते हुए भूमि एवं जल संरक्षण विभाग ने बिना तालाब खोदे ही करोड़ों रुपए के वारे न्यारे कर दिए। इसका खुलासा ग्रामीणों की शिकायत और जिलाधिकारी द्वारा मांगे गए दस्तावेज के बाद हुआ, जिस पर डीएम ने मामले का संज्ञान लेते हुए तत्काल जांच बैठा दी है। साथ ही इस मामले की शासन को रिपोर्ट भेज दी, भेजते हुए भ्रष्टाचार में संलिप्त अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं।
भूमि संरक्षण विभाग की योजनाएँ चल रही हैं, जैसे खेत तालाब योजना है, एनएमएसए है और एक वाटर हार्वेस्टिंग टैंक की भी योजना है जिसमें बंदियाँ बनाती हैं। इन सभी योजनाओं में कुछ हमें शिकायतें प्राप्त हो रही थी और हमने ये देखा है कि 2016 से जो भी काम स्वीकृत हुए हैं उसमें कोई भी सत्यापन नहीं हुआ है और कोई भी पुष्टि ठीक से नहीं की गई थी। तो इसी को देखने के लिए, सारी कार्यों की जांच कराने के लिए हमने अलग अलग टीम इकाईवार बनाई है और 2016 से जो भी अभी तक काम हुए हैं, जो भी भुगतान हुए हैं, उनकी ये सभी टीमें इकाईवार जांच करके इसमें कार्रवाई करें।
उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर लाइव मर्डर का वीडियो सामने आया है। इस वीडियो के मुताबिक पूर्व कोटेदार राधेश्याम को पुलिस के सामने ही गोली मारी गई थी, जबकि पुलिस के आला अफसर लगातार मौजूदगी से इनकार करते आए हैं। आपको बता दें कि दो दिन पहले जमीनी विवाद में पूर्व कोटेदार राधेश्याम की हत्या की गई थी, जिसके बाद आरोपी जेल भेजे जा चुके हैं। इस दौरान पूर्व प्रधान ने राइफल से पुलिस की मौजूदगी में राधेश्याम पर फायरिंग की थी। पूरा मामला निगोही के पिपरिया उदयभानपुर का बताया जा रहा है। सिद्धार्थनगर के नागापार में एक युवक का शव फांसी के फंदे पर लटका मिलने से सनसनी फैल गई। आपको बता दें, घटना की सूचना पाकर गोलहोरा थाना पुलिस मौके पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी में रखवाया। वहीं मृतक के पिता ने बहू और उसके परिजनों पर प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है। फिलहाल आगे की कार्रवाई जारी है।
संभल के नखासा स्थित मोहल्ला दीपा सराय में फायरिंग करने वाले आरोपी को गिरफ्तार करने की लिए गई पुलिस टीम पर आरोपी और उसके परिजनों ने पथराव कर दिया। आपको बता दें, पथराव में चौकी इंचार्ज समेत तीन पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। इस दौरान आरोपी मौके से फरार हो गया। वहीं इधर घटना की सूचना पाकर पहुँची पुलिस ने छह आरोपियों को मौके से गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें, इस मामले में घायल पुलिसकर्मियों को जिला अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती करा दिया गया है। वहीं पुलिस पर पथराव करने वाले मुख्य आरोपी गुलजार समेत नौ लोगों के खिलाफ नाम दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। सीतापुर पुलिस का अमानवीय चेहरा सामने आया है। आपको बता दें, इस मामले में सीओ सिटी ने मासूम बच्चे के सामने ही पिता से मारपीट की। बच्चे ने पुलिस से रहम की भीख मांगी, बावजूद इसके पुलिस का ये कारनामा सामने आया है। वहीं पुलिसकर्मी ने पिटाई। आपको बता दें, खैराबाद के आरटीओ ऑफिस के सामने पुलिसकर्मी ने ये पिटाई की है एक व्यक्ति की, उसी के बच्चे के सामने उसकी पिटाई की। मामला कार से साइकिल की टक्कर का है। यूपी के शाहजहांपुर का जिला अस्पताल में मेडिकल कॉलेज बने काफी वक्त बीत चुका है, लेकिन ना तो यहाँ स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार हुआ है और ना ही स्वास्थ्य कर्मियों के लहजे में। वहीं वर्तमान में डेंगू का कहर जारी है। अब ऐसे में जो मरीजों की संख्या डेली रूटीन की है उसमें बढ़ोतरी होना लाजमी है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग इसको लेकर अपनी तैयारियों का दावा तो कर रहा है, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही दिखाई पड़ रही है। मेडिकल कॉलेज में इस बात का रियलिटी चेक किया गया तो तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि मरीजों की संख्या किस कदर बढ़ी हुई है, लेकिन ना तो बेड है और ना ही स्ट्रेचर मिल पा रहा है। लखनऊ में बहुचर्चित कमलेश तिवारी हत्याकांड के चार साल बीत जाने के बाद भी अभी तक परिवार को न्याय नहीं मिला है। अभी भी न्याय के लिए परिवार जगह-जगह भटक रहा है। इसी के चलते न्याय की मांग को लेकर पैदल मार्च निकाला गया, जहां लखनऊ जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा जाना था। इस दौरान पुलिस ने जिलाधिकारी से पहले ही कार्यकर्ताओं को रोक दिया। वहीं जिस पर पुलिस प्रशासन और आंदोलन आंदोलनकारियों के बीच नोकझोंक हो गई। ऐसे में पुलिस के आला अधिकारियों ने समझाइश कर मामला शांत करवाया, साथ ही उचित कार्रवाई का आश्वासन भी दिया।
एवन उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए एवन टीवी। नमस्कार।